दोस्का दोस्तों JPSC प्रिवेश इर प्रस्णों में आपका फिर से स्वागत है काफी ज्यादा महत्पुन होने वाली है CDPO एक्जाम के लिए साती साथ JPSC जो आने वाली है उसके लिए क्योंकि हम लोग यहां पर प्रस्णों को तो करेंगे ही साती साथ इससे और क्या-क्या नए प्रस्ण बन सकते हैं उसको भी करते हुए चलेंगे और देखेंगे जिस प्रकास से 11 JPSC में अनलाइस फॉर यू से सिलेक्शन हुआ था यहां से भी सिलेक्शन जरूर होगा तो वीडियो को आप यह चाहते हैं सिलेक्शन हो तो पूरा देखिएगा आप सिलेक्शन आ यहां पे जो है लाई जाएगी तो वीडियो को लाइक से जरूर करिएगा टेस्रीज वेगर आपको अनलाइस फूर एप में उपलफ्द हो जाएगा ठीक है उपलफ्द है उसके लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा जाके जरूर जोइन कर लिजिए पहला सवाल है भा अर्याना राजी के यह कहां पे हैं तो ह्याना राजी के यह रिशाल जीले में स्थित है तो अंपने बहुत हैं तो इस के लिखाहें न प्रकार से पढ़ते हैं और भुजरात में बढता है ठीक है और धॉला विरा में क्या है वई तो यहां पे जो मेटल एक्स्रेक्शन होता है उसके सबूत मिले हैं मतलब यहां पे भट्टी मिली है धातू की भट्टी मेटल की भट्टी या मेटल फर्नेस मिला है जिस प्रकार से आपको मालूम है ना कि हम यदि लोहा को निकालना चाते हैं मिट्टी में मिनरल में और में होता है अब और को आप लोग क्या करते हैं ब्लास फर्नेस में डालते हैं और उससे लोहा निकलता है ठीक है उसी प्रकार की फर्नेस यहां पर मिली है तो इसलिए हम लोग यहां पर जान पाते हैं कि यह जो लोग है धोलाविरा की ल जहां पर सीप वेगरा बांदी जाती है जहां पर सीप का यूज होता था ठीक है यह हो गई लोथल की बात काली बंगन की बात करें तो नाम से इस पस्ट है काली और बंगन यह काली और बंगन से बना है काली का मतलब होता है ब्लैक और बंगन की बात करें तो यह बैंजल से ब लगिया है नेक सवाल की और बढ़ेंगे यदि हम बात करें हरपर सभ्यात्या की तो इसे हम सिंदु घाटी की सभ्यता के नाम से भी जानते हैं इंडस वैली सिवलाइशन के नाम से भी जानते हैं चलिए अगला सवाल हमारा क्या है रिगवैदिक जनसभा जो नियाई कारियों से सम्मन्दित थी जो सिस्टम होती थी तो इसमें से कहां कौं से जगह में यूज होती थी तो यहां पर सभा सभा में यूज होती तो यहां पर ऑप्शन एक is the right answer नेक सवाल की और बात करेंगे देखिए जब रिगवैदिक की बात आई हैं तो हमें मालूम है कि चार वेद हैं ऐसे आपको कहीं कहीं पांच वेद भी दिखेगा मगर एकॉर्डिंग कुदा NCRT आपको जो आंसर करना है चार करना है ठीक है तो आपको इतने चीज़े जरूर मालूँ होनी चाहिए नेक्स है हमारा यमक बुद्ध पितक जो है वो किस से संबंदित है तो यहा संगीती का मतलब क्या है बहुत संगीती का मतलब यह है कि देखे महात्मा बुद्ध का जब यहां पर निर्वान हो गया जब उनका देहांत हो गया तो उसके बाद इतने भी बहुत धर्म है वो अलग-अलग संप्रदाय में बटने लगा तो उसमें क्या हुआ कि जो बुद संधम देख रहे हैं इस में से मैं बताना चाह Harshце पहले तो छह संगीती जिसमें से प्रथम संगीती जो हुए थी ये दो पीटक ч disgrace बने थे ते का मतलव होता है कि जिसमें बुद्ह बुंगे संकलीत किया गया हो मतलब एक तरह की पुस्तक आप समझ लीजिए जिसमें बुद्र के जो लेशन्स हैं संदेश हैं ठीक है वो जो है संकलित किया गया हो तो तीन जो है पिटक किया गया थे जिसे हम कहते हैं तो जो है संकलित कर लिया गया था और पर्थम जो संगीती हुई थी मैं यहां पर बताना चाहूँगा यह काफी ज़्यादा महत्पून है यह हुई थी राजगीर में ठीक है राजगीर में हुई थी और यह करवाय था अजात सत्रू ने तो अजात सत्रू ने यह करवाय था इतना ठीक है, चलिए, नेक्स सवाल के ओर बढ़ेंगे, अगला सवाल हमारा क्या है, सवाल है, चीनी तिर्थी आर्थी जसने छटी सताबदी में भारत दर्सन किया, यहाँ पर क्या होगा, तो यहाँ पर option C, यहाँ पर सही आंसर होगा, सुंग यून ठीक है चलिए नेक्स सवाल क्यों बढ़ेंगे अगला सवाल हमारा क्या है सवाल है चालुक्यन सासक पुलकेसिन की हर्स पर विजय का वर्स क्या था तो यहाँ पर आपके पास है चार आप्सन तो यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा स्वी 618 स 168 में इस चार पर यहां पे क्या रोगा था विजय हो गया था अब inland be बताईगा शर्स पर स्वी नाम से भी जानते हैं च्रातो हर्स चतरई जो हर्स कर्म है वह किसने लिखा था जड़ा कमेंड करके बताइएगा चलिए नेक्स सवाल क्यों बढ़ते हैं अगला सवाल है चुम्बकिय दिशा सुचक का भारते महासागरों में परियोग की प्रानंबिक सुचना किसके द्वारा दी गई तो यहां पर सही आंसर क्या हो जाएगा सद्रुद्दिन म मारक में दिशिदीत है मतलब जो महराव होता है न वो जो है किसमें बना हुआ है जो फर्स्ट ट्रू आर्क बना हुआ है तो महराव आप देख सकते हैं जैसे ताजमहल में महराव है इस परकार से बहुत जगा महराव आप देख पाते हैं तो यहां पर पूछा कि पर्थम लाव ड सरहे जो वास्तरवी के महराव है वह कहां पर दिखता पहला अप्षossen है कि बलंबन अहपर इस्लाम मस्धीद छैनली अवराइ जर्ट तो अपर जैनला जाएगा अप्षं प्रस्न की बढ़ेंगे प्रस्न है अती कटर पन्ति सूपी सम्रदाई था तो यहाँ क्या हो जाएगा option है आपकτε चिस्ती उसके बाद सुहरावर्दी उसके बाद है नक्सबन्दी फिर्यकादरी तो यहाँ पे सही option हो जाएगा सुहरावर्दी तो यहाँ काप़ि देखिए चांदी का जो आविस्कार है रूपया की दिहां बात करें रूपया का भी संदर्ब जब आता है तो आपको हमेशा याद रखना है कि सेरसा ने किया था और यह चांदी के सिक्के इन्होंने ढलवाये थे ठीक है और देखिए यह रूपया भी उसी नाम से आया ही है रूपिया जो है वो रूपा से आया है, रूपा का मतलब आपको मालूम होता है, चांदी होता है, सिल्वर होता है, ठीक है, बंगला में आप चांदी को रूपा ही बोला जाता है, ठीक है, हिंदी संस्क्रीट में भी रूपा बोला जाता है, ठीक है, तो आप समझ सकते हैं, य उन्होंने चीजे लिखी है और यह लेखग कर ना में आपको यहां पर करते हैं सबसे पहले मिँस करते हैं तो हाना 10 जो वाहिद विलगामी है उन्होंने लिखा था अगुंड़ते हैं त हचलाग रिकboys गवां जो इन ये लिखा था तो यहां पर एक हो गया उसके बाद पुजूर 3 , this is very important , जो पॉजूर्ध 3 जो है किस ने लिखा था ? यह लिखा था ? तो सद्रूद्दिन मुहंबद जी ने तो यहाँ पे दूसरा हो गया 312, उसके बाद जावाम्यूल हिकायत जो है, यह किस ने लिखा था, तो यहाँ पे जो बच गया, उसको यहाँ पे कर दिजिए, ठीक है, तो यहाँ पे 4 बच गया, तो 4 कर दिजिए, तो 3124, तो देख लीजे कहाँ पे है, 3124, 3124, तो option C यहा आंसर हो जाएगा 1850 में ठीक है नेक्स हमारा सवार है निमलीखित में से किसने गांधी जी के नमक आंदोलन में भाग लिया था तो इन्हों ने सभी लोगों ने जो है यहां पर गांधी जी के साथ भाग लिया था तो तो यह बहुत important सवाल है, बार-बार पूछे जाने वाले सवाल है, तो यहां पर सही answer क्या हो जागा, सिकंदर हयात खाँ, तो इन्हों ने जो है, resolution जो है, वो बनाया था, मगर इसमें जो इसे रखा गया था, एक हो गया बनाने वाला draft, दुसरा है रखने वाला, तो यहां पर रखने वाला कौन है, फजूल हक है, तो यहां पर सवाल पूछा गया, किसने तयार की थी, तो option B है, मगर next time में यही सवाल पूछ दे कि यह पस्ताव किसने रखा था, तो यह पर फजूल हक यहां पर सही answer हो जाएगा, ठीक है, next सवाल क्यों बढ़ेंगे, सवाल क्या 14 ने निमलखित मेंसे किस प्रांत में लोगनेनर्थि संसथी वो दि थी, अब देखें यहां पर, माउंड्बेटन योपाइसAngs कि बात करें, थो आपको मालू है, यह माउंड्बेटन योजना हम कहते हैं, इन्डियन इंडिपेंडन्स एक्ट, इन्डियन इंडिपेंडेंस एक तेक है 1947 तो इसी के ताद जो है इंडियन इंडिपेंडेंडेंस इंडिपेंडेंडेंस एक 1947 इसके अंतरगर्द जो है दो यहां पे देश बने थे एक तो इंडिया एक पकिस्तान इसे हम लाव माउंट वेटन योजना भी कहते हैं तीक है उस टाइम में यह वायस राए थे इसलिए उनके नाम से योजना रखी गई अब इंडियन इंडिपेंडेंडेंस राइं 1947 में क्या बाते कही गई थी इसे बाते बाते बताई गई थी कि एक काम करते हैं हिंदुस्तान और पा प्रिंसली स्टेट था मतलब राजा महराजाओं का सासंग था अब यहां पर बिटिस ने क्या बोला बिटिस ने बोला कि हम जो बिटिस इंडिया है वह आपको दे देते हैं ठीक है उसमें भारत बना लिजिए मगर जो प्रिंसली स्टेट है उनके पास जो है ऑप्शन दिय गया कि यह आप भारत में मिल जाएं यह आप पाकिस्तान में मिल जाएं यह आप स्वतंद्र भी रह सकते हैं यह ऑप्शन दे दिया गया बाद में सदावलव भाई पटेल ने काफी इसमें अच्छा योगदान दिया और बहुत सारी जो रियासत हैं जैसे हम बात करें हैं का निजाम है तो बहुत बाद में जो है मिलाए गया उसके बाद बहुत सारी जो है जितने भी रियासत थे उनको मिलाने का कारी किया गया तो यहां पर सवाल दूसरा पूचा है सवाल पूचा गया है कि इसमें से निम्लिकित में से किस प्रांत में लोक निनायत जो है संतु तो यहां पर option D यहां पर सही answer हो जाएगा चलिए नेक्स सवाल क्यों बढ़ते हैं नेक्स सवाल निमलिकित जोरों मैंसे कौन सा जोरा सही नहीं है भारत का कुल चेत्रपल 3.28 मिलियन वर किलो मिटर सही है भारत का अक्छान से विस्तार कितना है तो 8.8 डिगरी 4 मिनट उत्तर से लेकर 37 डिगरी 6 मिनट उत्तर तो आपको अक्छान से विस्तार की बात करें देखिए अक्छान का मतलब क्या होता है अक्छान का मतलब होता है latitude तो आपको जैसा कि मालूम है कि यह अर्थ है हमारी और यहां पर zero degree latitude जिसको हम लोग equator बोलते हैं उसके बाद यहां पर बहुत सारे equator आप बना सकते हैं बिसिकली यहां से बनाते हैं हम लोग तो टोटल यहां पर आप 90 डिगरी तर बना सकते हैं यहां पर टोटल 90 ऊपर 90 नीचे 180 बना सकते हैं और एक तो बीच वाला हो गया 181 हलाकि 179 आंसर में होता है इस परकाशे कि टोटल अक्षांस रेखाएं कितनी है तो टोटल अक्षांस रेखाएं यदि आपसे पूछा जाएं तो याद रखिएगा यहां से हम लोग डिग्री बनाते हैं यहां से लेकर आप एक डिग्री दो डिग्री हैसे बना सकते हैς और यह टोटल 90 डिग्री धर बन जाएग एगा बनेगा ठीक है 180 और यहां पर एक हो गया 181 मतलब 181 रिखाए जो है यहां पर बनी ठीक है मगर यहां पर यह वाली जो है और यह वाली जो है नौट और साउथ यह दो पॉइंट हो गई ठीक है तो 181 में आप माइनस कर दीजिएगा तो कितनी हो गई 179 तो इस प्रकार के बहुत सारे उप्सन उस पर मिल सकते हैं ठीक है वह प्रसन पर डिपेंड करेगा कि आंसर क्या होगा मगर यहां पर सवाल दूसरा पूचा है यहां पर पूचा कि अच्छान से विश्थार कितना है तो आठ डिग् सवाल है अगला सवाल हमारत सवाल है भारत का कौन सस्थान है जहां बंगाल के खारी अरब सागरर मिलती है तो यह हो जाएक कञ्या-कुमारी ठीक है तो आप सब्सक्रां में भी मना सकते हैं जैसे यहां पे जहां पर देखिए यहां पर सिर्लंका आप इधर से अरवलशी देखते हैं और नीचे में इंडियन उसन है तो तो अम लोगे बोलते हैं इसमें और भी सवाल पूठता है कि भारत और सिर्लंका को कौन सा स्ट्रेट कौन सी जलसंदी अलग करती है straight का मतलब क्या होता है straight का मतलब होता है जलसंदी जलसंदी का मतलब क्या होता है कि यहाँ पे दो जो जल धारा है बड़ी बड़ी जल धारा है जहाँ पे match करती है उसको हम लोग जलसंदी बोलते है तो basically यहाँ पे यह जो बंगाल की खारी है और यहां पर आपको मिरेगा मनार की खारी तो बंगाल की खारी और मनार की खारी यहां पर मैच करती है इसलिए इसको हम लोग बोलते हैं इसका नाम है पार्क स्ट्रेट पार्क स्ट्रेट ठीक है तो सवाल पुछे कि भारत और सिरलंका को कौन सी स्टेट अलग करती है कौन सी और एक सवाल में कर ले लेता हूं ताकि आपको चीज़ें याद रखे देखिए नॉर्थ अमेरिका और साउथ अमेरिका आप में निकालिए तो नॉर्थ अमेरिका और साउथ अमेरिका जब आप देखेंगे तो यहां पर नॉर्थ अमेरिका और साउथ अमेरिका दो बड़े लेंड है दो बडे लेंडमास है दो बड़े लेंडमास को अलग करने वाली जो जगा होती है उसको हम लोग बोलते एस्थमस जह बोलते हैं तो तो स्थल संदी हिंदी में बोलेंगे तो यहां पे आपको मिलेगा पनामा स्थमस तो एक सवाल इससे भी पूछता है कि कौन सा स्थमस है जो नौर्थ अमेरिका और साथ अमेरिका को अलग करता है तो यहां पर आप बोलोगे कि सर यहां पर जो है इंडिया इंडिया और स्रिल तो दो बड़े लेंड मास यहां पर नहीं अलग हो रहे हैं तो इतनी चीज़े आपको सवाल की और वरेंगे सवाल है छित्रफट्र की द्रिश्टि से भारत का बृर्ष्टों के देशन में कौन सा स्थान है तो चौन साहीं आंसर हो जाएगा वी तक वीडेबर को लाइक किया तो प्लीज क्रेंट कर दि दिजएगा देखें यहां पर सबसे पहला जो है आपको मालूम है रसलिया है Pennsylvania त्विड स्तान पीर अपर यू एस यू है यहां पे यू सका इस टाना ता उसके बाद आता अस्ट्रेलिया और अस्ट्रेलिया के बाद है प्यारा भारत आता है तो सात्वा स्थान में देख लिए 1 2 3 4 5 6 7 तो सात्वा स्थान यहां पर सही आंसर हो जाएगा ठीक है नेक्स्ट हमारा सवाल क्या है सवाल है देख लिए निमलिखित उच्चावच आकृतियों पर ध्यान देना है महादेव प्रवत सिंगला मैकाल प्र मैं बना दे रहा हूँ अब देखिए महादेव पहारी जो है महादेव जो है आपको मिलेगा मद्यपर्देश में मैकाल जो है मद्यपर्देश और चतिसगड़ में मिलेगा ठीक है उसके बाद छोटा नाकपूर तो आपको जारकन में मिलेगा यहां पर और खासी जो है वो तो पर चीज आपको दिमाग में रखनी होंगी नेक इस सवाल हमारा के सवाल है करनाटक तो इतनी चीज़ें याद रखें सवाल के बढ़ते हैं क्या सवाल है जारकन में वार्सिक वर्सा जो है एन्वल इंफॉल होता वह कितनी होती है तो यहां पर आपसर हो जाएगा next हमारा क्या है next हमारा है कहां गया next question number 20 20 है निर्मिखित में से कौन सा जोड़ा सही नहीं है ठीक है तो यहां पर बोला कुल्हान तो कुल्हान जो है आपका सिम्वूवला एरिया तो कुल्हान में खजीर संजादर बिल्कूर सही है कौसा सही नहीं है बोलाई कच में मिले गरी गुजरात में है जो एक मरुस्थल तेक matter कीS imagine यहाँ जंसर सही हो गया मालाऑर बढ़ी सब्सक्राइब है बल्कूर सभी यह नहीं तर बोर्झे में कि द्रेइया है दंदकारण में क्या है जूट की खेती इसमें बोला कि कौन सा सही है तो उत्री भी आ देखिए दल्राग में सुती वर्स कहां से मिलेगा वहीं इतनी प्रोटेस्ट हो रहे हैं वहां पर कुछ मिलता है रही नहीं है है ना वहां पर आपको एक ही चीन मिलेगा स्थूपा जो है है जो चूपा होता है मतलब कर आई सुपा किसने बनाई है अभी जो यहां पर प्रोटेस्ट हो रहा था न वा जूसा सब्सक्राइब नहीं सुस्तुपा बनाया है कि कौन से साइंटिस्त नहीं यहां पर लद्दाक में प्रोटेस्ट किया था ठीक है चले करके बताइएगा नेक्स पढ़ते हम लोग तो यहां पर मैं उसके ब़ाद बंगाल में पर बंगाल में दिया नहीं तो बिहार है उसके बाद पंजाब में फिर जरकण फिर इंफिर उत्राइब तो एक हो गया चार तो चार नम्म लिखते हैं फिरा भील भील कहां पर मिलेगा आपको भील कहां मिलता है तो भील मिलते हैं राजस्थान में ठीक है उसके बाद गद्धी मिलता हिमाचल परदेश में चार एक तो मुंदा कहां मिलता है जारकर्ण में तो चार एक दो तिन कहीं थारू हो जाएगा उत्तर परदेश भील हो गया आपका राजस्थान गद्धी हो गई आपकी हिमाचल परदेश ठीक है और मुंडा हो गई आपकी जारकन चार एक दो तीन ऑप्सन डी इस दा राइट आंसर नेक्स्ट बनेंगे अगले सवाल की और सवाल हमारा क्या है सवाल ह संसोधन के अंतरगत दो अलग निकायों में बाटा गया है तो यहां पर सही आंसर हो जाएगा 89 जो यहां पर अमेंडमेंट अब देखिए यहां पर सवाल बहुत इंपोरेंट पूचा है बहुत इंपोरेंट है देखिए 93 जो एमेंडमेंट हुआ था न यह आपके आर्टिकल 15 जो है आर्टिकल 15 में कुछ संसोधन किये गए आर्टिकल 15 आपको मालूम है कि एजुकेशनल जो इंस्टिशन है उसमें रिजर्वेशन की बात करता है तो यह 18 जो 93 संसोधन है इसी मे एजुकेशनल इंस्टिशन में रिजर्वेशन की बात करी गए थी आर्टिकल 15 के अंदर तो यहां पर यह संसोधन हुआ था इसी में उसके बाद 44 समीधान संसोधन के पहले 42 समझ लीजिए बैलिस्वा जो है वो इंद्रा गांदी के समय हुआ था 1976 में क्या है यह में कापी इंपॉर्टन है अब देखिए बैलिस्वा समीधान संसोधन में क्या हुआ था कि हाई कोट और सुप्रीम कोट की जो पावर है वो सीज कर ली गए थी कम कर दी गए थी मतलब कि मा लीजिए कि कोई समीधान संसोधन जो है आठिकल 378 के तार 368 के तार 368 नहीं करते हैं आ सबसे ज़्यादा संसोधन को मिनी कंसेशन कहते हैं क्योंकि इसमें सबसे ज़्यादा संसोधन हुए थे थे बहुत रात हो गए यह ना थोड़ी इसे थोड़ी आवाज में आ जा रही है तो थोड़ा सा माप करिएगा अब देखिए तो इंद्रा गांधी ने जो इमेंजनसी में गया था उस टाइम में यह लाय गया था तो इसको मिनी कंसेशन भी कहा जाता इससे बीक्जा में सवाल पूझता है मिनी कंसेशन इस तरह इसलिए क्योंकि इसमें समिधान को लगवग वदल दिया गया था मतलब बहुत सारे संसोधन कर दिये गये थे और काफी लोगों क इसमें जेल में भी डाल दिया गया था ठीक है तो यह चीज़ें यहां पर हुई थी अब देखिए बहुए सब्सक्राइब तो हमने देख लिया कि हाई कोड सुप्रीम कोड की पावर चीनी गई अब यहां पर देखिए चावारिस्वा संसोधन जो है इसी के एगेंस्ट में देखिए ती मतलब हाई कोड की पावर सुप्रीम कोड की पावर चीनी गई थी इसको बहाल करने का काम जो है वह 44 संसोधन करता है और इस यहां पर यहां पर यह ओ सवार नहीं आगे जाके जो है वो जंसंग बना ओर जंसंग ही आगे जाके भाजपा बना तो इतने चीज़ां आप समझ गया होगे नेक्स बढ़ते है हमारा चलिए, नेक्स सवाल हमारा क्या है, सवाल है, मूल भारती समिधान में कितने भाग, अनुछेत और अनुसूची थे, तो आपको मालू है कि जब समिधान बना था, उस टाइम की बात ये कर रहा है, तो समिधान में 22 भाग थे, 395 अनुछेत थे और 8 अनुसूची थी सेड्यूल थी तो ऑप्सन यहां पर सही आंसर हो जाएगा अभी कितने हैं पचीज भाग है अनुचे तो खेर बढ़ता घटता है मगल मूल रूप से तो बारा अनुसूची अभी है टोटल ठीक है चलिए नेक्स टाइम मैं इस तरह के सवाल पूछे तो आप इसको बना सकते हैं मगर यहां पर ऑपसर यह सही आंसर हो जाएगा नेक्स अठाइस्वा सवाल क्या है भारत में राजनेतिक दलों से दलबदर की बुराई को किस संसो सवाल है समिधान में किस अनुच्छेद में करों को केंद्र द्वारा लगाया तता एकत्रित किया जाता है लेकिन केंद्र और राज्यों के बीच पांट दिया जाता है तो यह आर्टिकल 270 में कही गई तो ऑपसर सी यहां पर सही आंसर हो जाएगा नेक्स हमारा क्या है नेक सबूंद इसको हिंदी में बोलते है और ग्लोबैश्वी करण तो यह तीन तर्म जो है यह 1990 में लाई गए थी इस ताइम में आपकी कौन थे नर्जी मारा जी जो है वो परदान मंत्री थे और यदि हम बृतर मंत्र की बात करें तो मर्मान सिंग जी थे तो इतने आपका सव तो चलिए हम लोग नेश सवाल के और बढ़ेंगे अगला सवाल हमारा क्या है तो यहां पर लारफीता सही हो जाएगा इसके ताहट क्या हुआ था कि इसमें लिबरल बना दिया गया था एकोनोमी को क्योंकि एकोनोमी हमारा डूब रहा था तो डूबने से बचाने के लिए कि हमें लोन लेने के लिए क्या करना होगा तो उनकी नितियों को फॉलो करना होगा तो उनकी नितियां विल्कुल साफ है कि आप बाहर से कोई भी जो कंपनी आएगी उसको अलाव करिए ठीक है इसलिए यह पॉलिसी यहां पर अपनाई गई थी और इसका फायदा जो है हमें आज भी देखने को मिलता है चलिए निक्स्ट सवाल क्या है सवाल है राजी हर जगा है यह अंतराल साइड ही कोई चोड़ता है यह व्यक्तिक धारन का की अव्याख्या करता है तो यहाँ पे लोकतांतिक राज्च यह वह हर जगा है यह बात किसी है? तो लोकतांतिक राज्च राज्च की है डेमोक्राटिक स्टेट की है दूसरे प्रसासनिक आयोक के कौन सी परतिवेदन ने भारत में शुशासन की बाधाओं की पहचान की है तो यहां पे दूसरे प्रसासनिक आयो की हम बात कर रहे हैं तो कौन सी परतिवेदन जो है उन्हों दिया था जिसमें भारत में शुशासन की बाधा की पहचान करी है सासन में नतिकता नागरिक केंद्रिक सासन तो option भी यहां पर सही answer हो जाएगा इसी में यह बताए गए थी कि नागरिक केंद्रिक प्रसासन है जो कि सासन का एक केंद्रबिंदू है ठीक है नेक्ट हमारा सवाल क्या है सवाल है भारती समिधान की कौन से च्वेद में जीला योजना समीती का गठन होता है ठीक है तो देखिए यह जो सवाल पूछा गया है यह मिनस्पिल्टीज से पूछा गया है मिनस्पिल्टीज से पूछा गया है ठीक है तो कापी ज़्यादा important है article 243 से लेकर मतलब 243 ओ तक दिया हुआ है आपको मारूम है अब यहाँ पर यह जो सवाल पूचाए मुनस्परिटिस से पूचा गया है जो कि भाग 9a में आता है और इसमें आपका जो है article 243zd तो यहाँ पर option a यहाँ पर सही answer हो जाएगा 243zd में बताया गया है कि एक जीला योजना समीति का निर्मान करना है ठीक है तो इतनी चीज़ां आपको समझ में आ गई है चलिए नेक सवाल के और बढ़ते हैं सवाल हमारा क्या है वही सवाल है जोड़ी बनाना है ठीक है तो यह जोड़ी जो है न यह बिलकुर सही जोड़ी है तो यहां पर 123 पो जहां पर दिया है वही सही आंसर हो जाएगा ABCD ऑप्सन यहां पर सही आंसर हो जाएगा ऑप्सन ए ठीक है नेक्स्ट बात करते हैं चौदवा वीत्त आयक जो है फाइनल समिशन है सिफारिशों के आधाप संगी करों के कुल आय का हिस्सा केंद्र से रा सरकार द्वारा स्थापित किया है यह कब किया गया है 2010 में 2010 में इसे स्थापित किया गया है नेक्स्ट हमारा भारत के परिफेक्ष में निमलिखित में से कौन सा स्थान कथन जो है जलवायू परिवर्तन की दुस्प्रभाव के संदर्म में सत्य नहीं है तो यहां पर देख कोई मतलब नहीं बनता है option C है ना तो option C यहां पर सही आंसर हो जाएगा next हमारा क्या है next हमारा है कि सुची मिलाना है है ना तो inequality देखिए यह बहुत famous book है सभी लोग जानते होंगे इन ठीक है तो यह काफी जाना important book है किसने लिखी है तो अमर्सेंजी ने लिखी है ठीक है तो पहला वाले तो तीन हो गया उसके बाद the price of inequality किसने लिखा है तो जौसेब जीने लिखा आपको मालूम होगा तो option A तो तीन एक देख लीजे पहले उसके बाद यहीं नहीं मिले तो आगे बढ़ेंगे तो तीन एक देख लीजे तीन एक चार दो तो option D यहां पर सही आंसर हो जाएगा 3142 इस परकार से जब option वाला सवाल हो तो पहले दो मिला लिजिए यह आपको confirm पता है तो और टिक कर दिजिए अराम से नेक सवाल हमारा क्या है सवाल पुछा है कि यहां पर कमीटी का नाम दिया गया है और उससे संबनी सेक्टर का नाम दिया गया तो वह बहुत महंत्पून सवाल है तो कैसको करते हैं चलिए देखिए सबसे पहले बात करेंगे चक्रविर्थी समीथी के बारे में कि तो यह समीति यह बैंगिंग शेतर सुदार की बात करते थे तो दो होगा और चलिया समीति जो है वो कर के बारे मात करते थे तो और 5 332.1 कहीं पर है तो देख लीजिए और नहीं है तो गलत देख लीजिए कहीं पर है 2321 243 ludzie 321 कहीं नहीं है यह वाला copy system जो है JPS ने गलत दिया है इसलिए मैं भोले ने गलत है तो यह गलत यहाँ पर दिया है 431 To यह एक भी option साही नहीं है 3321 यहाँ पे सही यहां पर क्या हो जाएगा यहां पर सही answer हो जाएगा दोनों एक तो से संदर में कौन सा कठाझ सत्य नहीं है तो यहां पर 67% जनता को कानून रुप से सबसेड़ी वाले खादे परदान करती है यह 75 परतिसद ग्रामिन जनसंग क्या 50 परतिसद चाहरी जनसंग को अचारित करती है इसमें केवल दो अनुच्छे थे तो यह गलत बात है और यह जो है गलत बात है option C तो यह पूछा था कि कौन सा सही नहीं है तो option C यहां पर सही आं अधर हो जाएगा नेक सवाल सवाल है special economic zone SCZ इसको बोलते हैं बैसिकली बनाए क्यों गया है बैसिकली जब आप इंडिया का मैप देखेंगे ना तो बैसिकली होता क्या है कि कुछ छेत्र को विक्सित करने के लिए ठीक है हम लोग special economic zone बनाते है बैसिकली आप बॉडर एरिय बनाता है गुजरात वाला एरिया आपको यहां पे क्या मिलेगा special economic zone मिलेगा special economic zone एक ऐसा zone होता है जहां पे जो economic activity होती है उसमें tax में बहुत सारे बदलाव की जाते है टैक्स कम लगाया जाता है ठीक है इस परकार की नीतियों में परिवर्तन करके वहां पे ज्यादा से ज्यादा प्रोच्छान दिया जाता है कि ज्यादा से ज्यादा यहां पे क्या हो आर्थिक गतिविदी हो जहां से लोग भी क्या होंगे अच्छे से डबलफ हो पाएंगे तो कई सारी इसलिए नीतियों को इसमें संकलित करा जाता है तो यहां पर सवाल क्या पूचा था सवाल पूचा गया था कि special economic zone की नीति देश में पहली बार आरम की गई थी तो 2000 में आरम की गई थी option भी यहां पर सही तीनों option सही है 8% वास्तविक GDP हुआ था हलांकि इसका जो है अनुमान था 8.2% मगर 8% वास्तविक हुआ था चार परसन क्रिसी विकास दर यह भी सही है पर्तिवेक्ति जो जनता हुआ 10% तक कम करने की बात हुए थी तो तीनों option सही है तो यहां प्रस्ण में नहीं गलत डाल है तो उसके इसाब से चार नमर option सही होगा ठीक है यदि है तो अब ribosyme के बारे बोला राइबॉजोम क्या है तो आपको मालूम है कि यह ribonucleic acid बना होता रहने ठीक है यह RNA का बना होता है ribonucleic acid और इसका काम होता है protein synthesis करना protein को बनाना ribosome ठीक है तो यह कापी जाना तो आपको क्या मिलेगा यह आपको कहां मिलता है तो आपका जो गॉल्जी अपरेक्टस होता है प्रेस्ट जो है वह फ्लैट इस टाइप का स्टर्ट्चर होता है और इसके पीछे इस तो यहाँ पर देखिए ribosome कहाँ पर मिलेगा मैं आपको बताना चाहूंगा तो गॉलजी अप्रेटर्स के पहले आपको एक चीज देखना पड़ेगा यहाँ और वो देखना पड़ेगा तो वो देखना पड़ेगा आपका काफी जादा महाध्पून है जिसे हम कहते है ऑस-ी-डीडे और अर्यार कृम तो यहां पर सॉफ्ट इंडॉप्ल्याश्मय रेटीकूलम और रफ इंडॉप्लास्य को अ इसे के ऊपर इंडीडेन होता है राइबोसोम इस प्रकार से इसलिए ऀसको हम लोग बोलते हैं रफ इंडॉप्लास्यम नेक्स्ट है मिर्त मचली डेट जो मचली होती उसमें दुरगन जो है कौन से कंपाउंड से होती है तो अमीनो योगिक से होगी option यह आपर सही आंसर हो जाएगा नेक्सवाल हम रहे है नेक्सवाल है नन स्टीक फ्राइग करहाई तो यह टैफलाउन का मना होता है कि आज उसमें जो जो होती है तो तो क्योंकि प्लास्टिक है वह उप्सें इसमें होता क्या है कि तेल चिपकता नहीं है क्योंकि प्लास्टिक की बनीवी प्लास्टिकों पौली सोग्या है वो नेक्स सवाल है, poisonous mustard gas क्या होता है, तो poisonous mustard gas जो है वो liquid होता है, option भी यहाँ पर सही answer हो जाएगा, next पचासवा और अंतिम प्रस्न, और next हम लोग अगले वीडियो में 50 प्रस्न और करनेंगे, सवाल है, dynamite के निर्मान में परिप्थ होने वाला रसाइनिक, chemical क्या है, तो dynamite में क्य यूज होता है वही, तो glycerol नहीं होता है, glycerol triacetate trinitrate, तो options यहाँ पर सही है, glycerol trinitrate यूज होता है, तो option यहाँ पर सही answer हो जाएगा, तो मिलते हैं नेक्स वीडियो में, thanks for watching.